अस्सलाम वालेकुम बच्चों। तो हम इस सबक में पहले बेमौसम बारिश के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। बच्चों, हम जानते हैं, हम जिस इलाके में रहते हैं, वहाँ एक साल में तीन मौसम होते हैं। अक्टूबर से जनवरी तक सर्दी का मौसम होता है, फरवरी से मई तक गर्मी का मौसम और जून से सितंबर तक बारिश का मौसम होता है। यानी जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर इन महीनों में बारिश होती है। Maharashtra में बरसात का मौसम शुरू होने से पहले चंद मुकामात पर किसी दिन अचानक बादल जमा हो जाते हैं, बिजलियाँ चमकती हैं और बादल गरजते हैं और तेज़ बारिश होती है। इसको हम कब्ल मानसून बारिश कहते हैं। लेकिन बरसात के मौसम की बारिश और कब्ल मानसून बारिश के अलावा हमारे यहाँ कभी कभी सरमा या गर्मा के मौसम में बारिश होती है। बरसात के मौसम के अलावा दूसरे दिनों में होने वाली बारिश को बेमौसम बारिश कहते हैं। इसका मतलब ये है, यानी बारिश का मौसम शुरू होने से पहले चंद रोज़ कबल जो बारिश होती है उसे कब्ल मानसून बारिश कहते हैं और गर्मी या सर्दी के मौसम में जो बारिश होती है उसे बेमौसम बारिश कहेंगे। बेमौसम बारिश अचानक शुरू हो जाती है। इस बारिश की वजह से लोग बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। लोग कहीं भी जाते हैं तो छतरी, रेनकोट वगैरह लेकर नहीं निकलते। ऐसे वक्त में बारिश हो तो जहाँ आसरा मिलता है वहीं पर रुक जाना पड़ता है या फिर भीगते हुए घर जाना पड़ता है। बेमौसम बारिश के कई ज़्यादा नुकसानात हैं। कुछ इलाकों में लोग सरमा की फ़सलें उगाते हैं। सरमा में वक्फे वक्फे से छिड़काव की मानिंद बारिश हो तो फ़सलों को फ़ायदा होता है। यानी कि सर्दी के दिनों में जो फ़सलें उगाई जाती है उन उन दिनों में अगर हल्की हल्की बारिश होती है तो वो फ़सलों के लिए फ़ायदेमंद होती है। लेकिन इस अरसे में बारिश बहुत तेज़ हो तो खेत में पानी जमा हो जाता है, जो कि फ़सल सड़ने का बायस होता है। अक्सर औक़ात बेमौसम बारिश के साथ ओले गिरते हैं। ओले उनको कहेंगे जो बारिश के साथ गिरते हैं। जो बर्फ़ बारिश के साथ गिरती है उन्हें ओले कहेंगे और बर्फ़बारी उसे कहेंगे जिसमें बारिश बर्फ़ की ही होती है। ओला की चोट से इंसान और जानवर बहुत ज़्यादा ज़ख्मी हो जाते हैं, मकानात के कोयलू टूट जाते हैं। ओलों की मार से खड़ी फ़सलें और बागों का भी नुकसान होता है।
उस वक्त आम को मोर आए हों तो उसका भी नुकसान होता है, इसका कुछ हिस्सा टूट जाता है और कुछ हिस्सा सड़ जाता है, इसलिए आम की फसल में कमी हो जाती है। बेमौसम बारिश के ये सारे नुकसानात हैं। तो बच्चों, आपको समझ में आ गया होगा बेमौसम बारिश किसे कहते हैं और ये कब होती है और इसके नुकसानात क्या-क्या हैं। तो आइए अब हम आगे बढ़ते हैं इसके दूसरे हिस्से में, यानी सैलाब पर। बरसात के मौसम में कभी-कभी तीन चार दिन मुसलसल बारिश होती रहती है तो नदी के पानी की सतह बढ़ जाती है। इसे हम नदी में सैलाब आना कहते हैं। बारिश ना रुके तो पानी आबादी में दाखिल हो जाता है। सैलाब की वजह से नदी के किनारे बने हुए मिट्टी के मकानात ढह जाते हैं। बच्चे, मवेशी और इंसानों के डूबकर हलाक होने के इम्कान होते हैं। आबादी में पानी रुकने की वजह से रोज़मर्रा ज़िंदगी में मुश्किलात पैदा हो जाती हैं। ऐसे वक्त ऊंची और महफूज जगह चले जाएं और सैलाब का पानी कम हो जाने पर घर वापस आएं। सैलाब के पानी में काफ़ी ज़ोर होता है। सैलाब के पानी में तैरना ख़तरनाक होता है। सैलाब के पानी को रोकने के लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाने चाहिए जो कि पानी के बहाव को रोकते हैं और उस दरख्तों की जड़ें मिट्टी को पकड़े रखती हैं, मिट्टी को ढहने नहीं देती। ये सैलाब के इम्कानात को कम करते हैं। तो बच्चों, आपको समझ में आ गया होगा कि सैलाब किसे कहते हैं, इससे क्या-क्या नुकसानात होते हैं और इसके लिए एहतियाती तदाबीर क्या हैं। शुक्रिया।